डियर स्टूडेंट्स आज हम आप लोगों का एमए फाइनल का इंडस्ट्रियल इकोनॉमिक्स का पेपर पढ़ना शुरू कर रहे हैं। इस पेपर का सिलेबस मैंने पहले ही आप लोगों के व्हाट्सएप ग्रुप पर डाल दिया है और वो आप लोगों ने देख ही लिया होगा। आज हम इसकी फ़र्स्ट यूनिट के फ़र्स्ट टॉपिक से स्टार्ट करेंगे और जो फ़र्स्ट टॉपिक आप लोगों का है वो firm के बारे में है कि firm किसे कहते हैं, firm क्या होती हैं और किस तरीके से firm काम करती हैं। जब भी हम firm की बात करते हैं या आप लोग जब भी ये firm शब्द सुन रहे हैं तो आप लोग माइक्रो इकोनॉमिक्स पढ़े ही हैं पिछले साल, तो जो वो firm का कंसेप्ट होता है वो हम उसी firm की बात कर रहे हैं, पर यहाँ हम उसको मार्केट के रेफरेंस में नहीं देखकर एक firm इंडिविजुअली किस तरीके से काम करती हैं ये समझने का प्रयास करेंगे। Firm होती क्या है? Firm एक संस्था है जो उपभोक्ताओं को वस्तु, सेवा या कोई भी प्रोडक्ट जो वो बना बना बनाया जाता है firm के द्वारा उसको उपलब्ध करवाती है। और firm को हम कंपनी कहते हैं, कोई भी एंटरप्राइजेज है वो कहा जाता है। बेसिकली कोई भी firm जब शुरू होती है तो वो एक ही उद्देश्य से काम करती हैं, वो होता है लाभ कमाना। और सामान्यतः ह्यूमन नेचर है और हम अर्थशास्त्र में तो शुरू से ही पढ़ते आए हैं कि हमेशा जो मनुष्य है वो प्रॉफिट को सबसे पहला अपना लक्ष्य बनाता है अर्थ जगत में। तो अब जब भी प्रॉफिट की हम बात करते हैं तो हम सारी की सारी आर्थिक क्रियाओं को उसमें शामिल करते हैं और firm इसी तरीके की एक आर्थिक क्रिया है जिसका उद्देश्य लाभ कमाना है। सामान्य तौर पर मनुष्य दो उद्देश्यों के लिए काम करता है, या तो मनुष्य सेवा करता है किसी की, तो अगर सेवा की जाती है तो वो कोई आर्थिक क्रिया नहीं होती है, इकोनॉमिक एक्टिविटी नहीं है। क्यों? क्योंकि उसमें कोई भी लाभ का उद्देश्य नहीं रहता, उसमें केवल वेलफेयर ही एक उद्देश्य रहता है कि आप दूसरों को कैसे ज़्यादा से ज़्यादा कल्याण या वेलफेयर दे पाओ, खुशी दे पाओ। पर यहाँ हम अर्थ जगत में बात करते हैं, एक इस तरीके की इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ की बात करते हैं जो firm के द्वारा की जाती हैं। और firm का या firm की शुरुआत का सबसे बड़ा उद्देश्य जो होता है वो यही होता है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा लाभ अर्जित करे। तो बेसिकली firm क्या करती हैं, वस्तुओं और सेवाओं का उत्पादन करती हैं, उनकी बिक्री करती हैं, विनिमय करती हैं, लेन देन करती हैं और अपनी सेवाएँ समाज को देती हैं और समाज की आवश्यकताओं की पूर्ति करती हैं। तो firm एक तरीके से एक व्यावसायिक संगठन होता है। firm क्या होता है? एक व्यावसायिक संगठन होता है जिसका क्षेत्र बहुत ही व्यापक है। ऐसा नहीं कि केवल प्रोडक्शन किया जाता है तो खुद के लिए किया जाता है, ये सोचकर प्रोडक्शन किया जाता है किसी भी firm में कि मैं समाज को सबसे ज़्यादा सर्व करूँ और इसी सर्विस में, इसी सेवा में उसका सबसे ज़्यादा लाभ निहित होता है। और आ, कोई भी औद्योगिक या कोई भी वाणिज्यिक जो firm है वो वित्तीय क्षेत्र में भी काम करती है, प्रबंध पर भी काम करती हैं, प्रोडक्शन भी करती हैं, विपणन भी करती हैं। तो हर चरण में एक firm के द्वारा ये सारी एक्टिविटी की जाती हैं और हर चरण में वो, हर firm ये कोशिश करती है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट अर्न करे। अब हम सबसे पहले लेते हैं कि ओनरशिप किसे कहते हैं। firm में ओनरशिप बहुत ही इम्पोर्टेंट पहलू होता है कि firm का मालिक कौन है, firm किसके पास है और firm से संबंधित अधिकार कौन-कौन व्यक्ति रखते हैं। तो अगर firm के स्वामित्व के आधार पर अगर हम देखें तो हम फर्मों को छः भागों में बांट सकते हैं। सबसे पहला होता है एकाकी स्वामित्व। एकाकी स्वामित्व का मतलब है सिंगल प्रोपराइटरशिप, यानी केवल एक ही व्यक्ति किसी एक पर्टिकुलर firm या कंपनी का मालिक होगा, स्वामी होगा। दूसरा होता है साझेदारी। साझेदारी में कुछ लोग मिलकर एक firm को इस्टेब्लिश करते हैं। नेक्स्ट है आपका जॉइंट स्टॉक कंपनीज होती हैं जो संयुक्त रूप से मिलकर कुछ कंपनीज काम करती हैं। फिर सहकारी समिति में काम होता है, के माध्यम से उत्पादन होता है, वो भी एक तरीके से firm ही है जो सहकार कोऑपरेटिव्स में सोसाइटीज़ के रूप में काम करती हैं। इसके अलावा गवर्नमेंट एंटरप्राइजेज होते हैं, सरकारी उपक्रम होते हैं, कई गवर्नमेंट के उद्योग होते हैं जो सरकारी क्षेत्र में से संबंधित होते हैं और सरकार के अधिकार क्षेत्र में होते हैं। और नेक्स्ट है आप एक लास्ट जो आपका firm का एक प्रकार हो सकता है वो एकाधिकार हो सकता है। एकाधिकार आप लोगों ने पहले भी पढ़ा है और एकाधिकार का मतलब होता है कि जो पहला और आपका जो अंतिम है दोनों अलग-अलग हैं। एक तो एकाकी स्वामित्व की बात हम करते हैं जहाँ पर किसी एक firm का स्वामित्व किसी एक व्यक्ति के पास हो, इसे तो हम कहेंगे एकाकी स्वामित्व। लेकिन जो आपका एकाधिकार है, इसका मतलब आप लोग समझते ही होंगे, एकाधिकार का मतलब होता है कि firm के द्वारा जो प्रोड्यूस किया जा रहा है जो भी उत्पादन किया जा रहा है वो केवल उसी एक firm के माध्यम से किया जाता है। ऐसी ऐसी अगर स्थितियाँ हैं मार्केट में तो उसे हम एकाधिकार स्वामित्व वाली firm कहेंगे। आज हम सबसे पहले जो समझने का प्रयास करेंगे वो है एकाकी स्वामित्व की firm. एकाकी स्वामित्व की firm किसे कहा जाता है? तो एकाकी स्वामित्व में केवल एक ही व्यक्ति है, इसके नाम से ही अंडरस्टूड है कि कोई जो भी firm होगी उसका स्वामी या मालिक कौन होगा, केवल एक व्यक्ति होगा, वही उसमें पूंजी लगाएगा और वही उसका मैनेजमेंट भी करेगा और जो भी लाभ और हानि होगी उसके लिए वो खुद जिम्मेदार होगा। यानी अगर लाभ भी होता है तब भी उसी का है, नुकसान भी होता है तब भी उसी को बियर करना है। तो जो एकाकी स्वामित्व वाली firm होती है उसके लिए जेम्स स्टीफेंसन ने कहा है कि एकाकी व्यापारी वह व्यक्ति हैं जो व्यवसाय को केवल स्वयं अपने ही लिए करता है, केवल अपने लिए व्यवसाय करता है, व्यवसाय को चलाने के सभी जोखिमों का उत्तरदायित्व अपने ऊपर लेता है। वह व्यवसाय की पूंजी का न केवल मालिक होता है वरन संगठनकर्ता तथा प्रबंधक भी होता है, जो सब लाभों को प्राप्त करने या हानि उठाने के लिए उत्तरदायी होता है। तो इस तरीके से एकाकी firm काम करती हैं मार्केट में। अब जो भी एकाकी स्वामित्व वाली firm है वो किस तरीके से होती हैं, क्या काम करती हैं, इसको समझने के लिए हम एकाकी स्वामित्व के गुण क्या हैं, दोष क्या हैं और क्या लक्षण हैं, किस तरीके की ये firm होती है, इनको भी समझने का प्रयास करेंगे। सबसे पहले हम लेंगे एकाकी स्वामित्व की जो firm होती हैं उसके क्या लक्षण हैं, यानी वो firm किस तरीके की होती हैं। तो एकाकी स्वामित्व की firm में सबसे पहले तो यही ध्यान रखना है आपको, इसके नाम से जो स्पष्ट है कि एक ही स्वामी होता है, अर्थात इसका मालिक कौन होता है, केवल एक व्यक्ति होगा। दूसरा, असीमित देयता, यानी अगर कोई भी firm किसी एक व्यक्ति के पास में है तो इसका मतलब जो भी पूंजी है, कैपिटल है, वो किसकी, किस व्यक्ति की होगी, केवल उसी व्यक्ति की होगी और कैपिटल भी उस व्यक्ति की होगी और सारा जो औपचारिकताएँ होंगी, जो प्रबंध होगा वो भी केवल एक ही व्यक्ति के नियंत्रण में होगा। और असीमित देयता का मतलब होता है कि जो भी संपत्ति है, अगर उसने लोन भी लिया है तो सारी जिम्मेदारी किसकी है, उसी की। वो केवल अकेला व्यक्ति ही सारा प्रबंध करता है और पूरा कंट्रोल भी किसका रहेगा, केवल उसी एक व्यक्ति का जो इस firm का मालिक होता है।
अगर हम एकाकी firm में लाभ क्या क्या हैं या क्या फ़ायदे हैं कि लोग, ज़्यादातर हम देखते हैं कि लोग एकाकी firm लगाते हैं तो उसके फ़ायदे बहुत हैं। यहाँ तक कि विलियम बेसेंट के शब्दों में अगर हम जानना चाहें तो एक व्यक्ति का नियंत्रण, यानी एकाकी firm में क्या होता है, केवल एक ही व्यक्ति का कंट्रोल होता है तो वो कहते हैं कि एक व्यक्ति का नियंत्रण संसार में सर्वोत्तम है। यदि वह व्यक्ति इतना सामर्थ्यवान हो कि प्रत्येक मामलों का प्रबंध कर सके। यानी अगर कोई व्यक्ति बहुत अच्छा मैनेजर है, यानी चीज़ें मैनेज कर सकता है, तो वो सबसे अच्छा है कि किसी भी firm पर केवल एक ही व्यक्ति का नियंत्रण हो। अब ऐसे इसके लाभ क्या क्या हैं, क्या क्या फ़ायदे हैं? तो सबसे पहला जो फ़ायदा है स्थापना में सुगमता। स्थापना में सुगम, सुगमता का अर्थ है कि अगर हमको एकाकी firm establish करनी है, एक ही व्यक्ति के स्वामित्व वाली सिंगल प्रोपराइटर की firm establish करनी है, तो उसकी स्थापना बहुत ही सुगम है, क्योंकि एक ही व्यक्ति को निर्णय लेना है, अगर वो करना चाहता है तो वो बहुत आसानी से कर लेता है। फिर निर्णय लेने में तत्परता, अगर पूरा ग्रुप हो या आपको बहुत लोगों से पूछना है, कुछ काम आप नया इनिशिएट करें या नहीं करें किसी firm में, तो ऐसे में बहुत मुश्किल हो सकती है। लेकिन अगर एक ही व्यक्ति है, उसे डिसीजन लेना है तो उसे बहुत देरी नहीं होगी। फिर व्यक्तिगत देखभाल और मितव्ययता, अगर इंडिविजुअल है तो डेफिनेटली वो इस तरीके से काम करना पसंद करेगा कि कम से कम कोस्ट आए, कम से कम खर्च हो और ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट अर्न किया जा सके। गोपनीयता रहती है, सारे firm में जो भी बातें होती हैं वो सब क्या रहती हैं, गोपनीय रहती हैं, क्योंकि स्वयं एक ही स्वामी है, वही नियंत्रण करने वाला है, तो सारे firm से संबंधित जो भी बातें हैं, मामले हैं, वो उसी के पास रहेंगे। नेक्स्ट है आपका लचीलापन होता है, फ्लेक्सिबिलिटी होती है कि वो अगर चीज़ों को बदलना चाहे समय समय पर तो वो अपने हिसाब से उसे परिवर्तित कर सकता है। तो इस तरीके से एकाकी स्वामित्व वाली जो firm होती हैं, इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। छोटे पैमाने पर उत्पादन होता है तो लोगों से संपर्क भी बहुत अच्छे से स्थापित कर सकते हैं। वो खुद जानता है उसके कर्मचारियों की, उसके ग्राहकों से वो पर्सनली संपर्क रख सकता है। तो इसलिए एकाकी स्वामित्व वाली firm बहुत ही, ये सब फ़ायदे इस firm में होते हैं। लेकिन इन सब फ़ायदों के साथ साथ कुछ परेशानियाँ भी हैं, कुछ दोष कह सकते हैं जिन्हें, वो भी इस तरीके की firm में देखने को मिलता है। जैसे सीमित वित्त, सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम होती है वो फाइनेंस की होती है। कोई अकेला व्यक्ति आप देखिएगा थोड़ा मुश्किल से अगर इनिशिएट करना है तो उसे थोड़ा सा कैपिटल को लेकर मुश्किल आ सकती है, क्योंकि अगर ग्रुप हुआ पाँच सात लोगों का तो थोड़ा थोड़ा आपका कैपिटल का हिस्सा सब में क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। लेकिन अगर एक अकेला व्यक्ति ही स्वामी है किसी firm का तो उसको फाइनेंस में थोड़ा उसका एक लिमिटेशन हो जाता है। और सारी की सारी ज़िम्मेदारी आपका किसी भी चीज़ में इनपुट से लेकर आपका मैनेजमेंट हुआ, आपका कर्मचारियों की को देखना हुआ, आपका टेक्नोलॉजी का एस्पेक्ट्स हुए, आपका डिस्ट्रीब्यूशन से रिलेटेड चीज़ें हुई, मार्केटिंग से रिलेटेड, एडवर्टाइजमेंट से रिलेटेड, तो ये सारी चीज़ें केवल एक ही व्यक्ति की ज़िम्मेदारी हो जाती हैं। और सबसे इम्पोर्टेंट है कि उसी को प्रबंध में अगर वो कुशल है तब तो वो इजीली कर लेगा, लेकिन यदि अगर एकाकी है और कुछ चीज़ों में उस उसका प्रॉब्लम्स है वो ढंग से डील नहीं कर पाता, तो ऐसे में firm में बहुत ही मुश्किल हो सकती हैं। कभी कभी क्या होता है, केवल एक व्यक्ति है, हमेशा वो निर्णय सही ले रहा है या नहीं ले पा रहा है, तो इस बात के लिए बहुत ही मुश्किल हो सकती है कि वो अकेला ही जो भी डिसीज़न लेगा वो सही है या गलत है, इस तरीके की डिस्कस करने के लिए उसके पास चीज़ें या लोग नहीं होते हैं। तो ये दोष ये कह लें या प्रॉब्लम्स कह लो, ये एकाकी स्वामित्व वाली firm में होती हैं। लेकिन फिर भी एकाकी जो स्वामित्व वाली firm है उसके लिए रिचार्ड ओवन ने कहा है कि एकाकी स्वामित्व का जो संरक्षण है वो एक प्रेरक शक्ति और उद्योगों के विस्तृत स्वामित्व और नियंत्रण को पाने की सर्वोत्तम आशा प्रदान करता है। यानी किसी भी उद्योग में अगर कंट्रोल करके रखना, उद्योग को नियंत्रित तरीके से चलाना है, तो ऐसे में एकाकी स्वामित्व बहुत अच्छी भूमिका का निर्वहन करता है।